हेलो, आज हम बात करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के जो है एंट्रेंस टेस्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं। देखिए ये जो एंट्रेंस टेस्ट के बारे में बात करने जा रहे हैं, इसमें हम बात करने जा रहे हैं मिनिमम मार्क्स के बारे में कि आपके एटलीस्ट जो है कम से कम कितने मार्क्स आने चाहिए कि आप जो है एडमिशन्स के लिए जो है एलिजिबल होंगे। जो लिस्ट आएगी उस मिनिमम मार्क्स से नीचे नहीं आएगी। आप एलिजिबल तभी होंगे जब आपके मार्क्स जो है मिनिमम इतने आए हुए होने चाहिए, मतलब इस मार्क्स से कम cut off नहीं जाएगी। आइए पहले हम इसमें देख लेते हैं क्या है, फिर मैं आपको इसमें चीज़ें समझा देता हूँ कि क्या चीज़ें कहना चाह रहे हैं। देखिए सबसे पहला इस पॉइंट नंबर सेकंड देखिए, हम इसमें सारे कोर्सेज की बात कर रहे हैं, चाहे आपने ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई कराओ, चाहे आपने पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई कराओ, तो हम इसमें जो है सबके लिए बात कर रहे हैं। आइए देखिए सबसे पहले हम ये देखिए point number two, candidate obtaining less than 30% marks in the descriptive part of the entrance test wherever applicable will not be shortlisted for interview or admission. अगर आपका पेपर जो है डिस्क्रिप्टिव पार्ट है, मतलब सब्जेक्टिव पार्ट है, जैसे हम एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे आपको हम बता दूं, जैसे बी ए ऑनर्स इंग्लिश, तो इसमें आप लोगों को पता ही होगा दो पार्ट में ये पेपर होता है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए जो होता है वो होता है एमसीक्यू, जिसमें 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और पार्ट बी जो होता है वो होता है सब्जेक्टिव, ठीक है, जिसमें आपको रिटर्न लिखना पड़ता है, वो 60 मार्क्स का होता है। तो देखिए इसमें क्या कह रहा है, अगर आपके लेस देन 30% मार्क्स आते हैं, मतलब कि आपके जो सब्जेक्टिव पार्ट 60 का है, अगर आपके इसमें मार्क्स 30% से कम आते हैं तो आप ना तो इंटरव्यू के लिए एलिजिबल होंगे, ना ही एडमिशन्स के लिए एलिजिबल होंगे। तो ये चीज़ आपको याद रखना है, आपके मार्क्स 30% से ज़्यादा ही होने चाहिए, ठीक है। तो ये कोशिश करना है, आपके लेस देन 30% नहीं होने चाहिए। तो 30% देख लीजिए मिनिमम ये एलिजिबिलिटी इन्होंने जो है अब लगा दी गई है। पहले ऐसी कंडीशंस जो है नहीं होती थी, काफ़ी कोर्सेज की आप देखेंगे cut off कम आती थी। मैं अभी वो सब चीज़ें बताने वाला हूँ कि क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आपका पेपर सब्जेक्टिव है तो ठीक है, कई कोर्सेज में सब्जेक्टिव है, कुछ पार्ट एमसीक्यू आता है और कुछ पार्ट सब्जेक्टिव होता है। तो अगर आप एडमिशन और इंटरव्यू एलिजिबल होना चाहते हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपके मार्क्स कम से कम 30% आने चाहिए उस कोर्स में, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट देखिए, ये third number, there will be negative marking. जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि नेगेटिव मार्किंग 0.25 होती है, हम कह सकते हैं 1/4 नेगेटिव मार्किंग होती है for each wrong answer in the objective type, या फिर कह लें हम multiple choice question in all programme of the university. मैंने आपको बताया ना, हम सारे कोर्सेज की बात कर रहे हैं। Candidate obtaining less than 15% marks in the objective type और multiple choice question will not be shortlisted for interview और एडमिशन। अगर आपने एमसीक्यू में, जैसे कि अगर हम बात कर लें एमसीक्यू 100 मार्क्स के क्वेश्चन आए हैं, ज़्यादातर कोर्सेज में जो है सिर्फ और सिर्फ आपको क्या देना पड़ता है, एंट्रेंस टेस्ट, इंटरव्यू नहीं होता। हम एग्जांपल ले लेते हैं बीए पॉलिटिकल साइंस का। अब बीए पॉलिटिकल साइंस का आपने एंट्रेंस टेस्ट दिया और आपने जो है 100 में से जो है 16 मार्क्स लेकर आए, तो आप एलिजिबल हैं, क्योंकि 15% मार्क्स कितने हुए, लेस देन 15% की बात करें तो आपके 15%, 15 से मार्क्स कम नहीं होने चाहिए, ये आपको याद रखना है। मतलब 15%, ये हम बात कर रहे हैं एमसीक्यू में, सब्जेक्टिव में आना है आपको इससे पहले बताया था। तो एमसीक्यू में आपके कम से कम कितने मार्क्स आने चाहिए, 15% से ऊपर आने चाहिए, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगर आपके लेस देन 15% मार्क्स आते हैं तो आप शॉर्टलिस्ट नहीं होंगे। अगर उस कोर्स में इंटरव्यू है तो आप इंटरव्यू के लिए भी शॉर्टलिस्ट नहीं होंगे, और अगर, अगर आपने जो उसमें इंटरव्यू नहीं है, खाली लिस्ट आती है, फर्स्ट सेकंड इंटरव्यू नहीं होता, डायरेक्ट लिस्ट आती है, तब ये आपको याद रखना है आपको कितने मार्क्स लाने हैं, 15% से ऊपर, ठीक है। ये हमने बात करी जिन कोर्सेज में एंट्रेंस टेस्ट है। अब देखिए कई कोर्सेज में एंट्रेंस टेस्ट नहीं होता, जैसे कि हम बात कर लें इसमें, यहाँ पर देखिए बीटेक, बीआर्क और बीडीएस। तो देखिए इनके लिए भी देखिए कंडीशन क्या लिखी हुई है, admission to eligible candidate to all program offered by various faculty and centre of Jamia Islamia shall be done through merit determine on the basis of an entrance test. आप लोगों को ये तो चीज़ पता है, अगर एंट्रेंस टेस्ट है कोर्सेज में तो मेरिट कैसे बनेगी, एंट्रेंस टेस्ट पे जैसे मार्क्स जिन बच्चों ने स्कोर करे होंगे, हाईएस्ट मार्क्स जिसके होंगे उसको सेलेक्ट किया जाता है, ठीक है, उस बेसिस पे सेलेक्ट किया जाता है जो कि Jamia Millia islamia कंडक्ट करवाता है, एक्सेप्ट बीटेक, बीआर्क, बीडीएस और एनी अदर भी अगर कोई कोर्स है तो, ठीक है। Followed by an interview and और other component. For BTech and BArch admission is offered to eligible condition as per merit on the basis of final rank of candidate in JEE main. तो बीटेक और बीआर्क के लिए कैसे एडमिशन होता है, जेईई मेन के थ्रू होता है, ठीक है, उसका एंट्रेंस टेस्ट का होता है। और अगर हम बात करें बीडीएस प्रोग्राम के लिए, ये shall be on the basis of merit in NEET, ठीक है। तो इसके लिए आप लोगों को पता लगेगा, इसके लिए क्योंकि Jamia Millia islamia जो है एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट नहीं करवाता, ये इन रैंकिंग के अकॉर्डिंग होता है। लेकिन जो बाकी सारे कोर्सेस हैं उसका एंट्रेंस टेस्ट कहाँ होते हैं, Jamia Millia islamia खुद कंडक्ट करवाते हैं, ठीक है। तो जब खुद कंडक्ट करवाते हैं तो उसके लिए आपको मैंने ये एलिजिबिलिटी बता दी है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है। अगर आप जो है एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं तो ये चीज़ आपको याद रखना है, सब्जेक्टिव पार्ट अच्छे से करना है ताकि आप 30% मिनिमम, तो देखो मिनिमम ये है, मिनिमम पहले ये चीज़ नहीं होती थी। जैसे मैं आपको एक कोर्स का एग्जांपल दे दूं जिसका कोर्स कोड है B fifty two, bachelor of vocational जो है मेडिकल लेबोरेटरी साइंस। आप इसकी cut off देखेंगे अगर 2019 की, तो इसकी cut off देखेंगे आप 12 मार्क्स तक भी गई हुई है, थर्टीन, तो ये देखिए कितने फिफ्टीन परसेंट से भी कम। तो ये कंडीशन जो है अब नहीं, अब अगर इसकी देखेंगे तो अब कट ऑफ इसकी जो है फिफ्टीन परसेंट से नहीं गई है। अभी लास्ट देखेंगे, मैं श्योर नहीं हूँ, सिक्सटीन या सेवनटीन कट ऑफ गई हुई है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं Jamia millia islamia की साइट पे जाके, लेकिन इसकी कट ऑफ जो है अब फिफ्टीन परसेंट से नीचे नहीं आएगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, इसमें जो ये चीज़ जरूरी थी। बाकी एक एक करके हर चीज़ पे मैं वीडियो बना दूंगा जो भी आप लोगों के डाउट आते हैं, ठीक है। फिर भी इस पॉइंट में किसी को डाउट आ रहा हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको डाउट क्लियर कर दूंगा, ठीक है। Thank you.